है वो है जो हमारा mosquito यहाँ पर रॉकेट आता है, इसके अंदर Voltage कितना होता है और कौन सी Voltage होता है। क्योंकि यहाँ पर देखा है आपने कि जब भी हम इसके अंदर किसी मच्छर को मारते हैं तो वो आराम से यहाँ पर जो है चटर पटर करके मर जाता है। लेकिन यहाँ पर बात है कि Voltage इसमें कौन सा रहता है, यहाँ पर AC Voltage होता है या DC Voltage होता है, तो यही होनी चाहिए। अब यहाँ पर एक तो मैं इधर लगा दूंगा और एक जो है ऊपर वाले साइड में लगा दूंगा, यानी कि एक प्रोकल में लगा दूंगा बीच वाले पे और जो हमारे बीच में, और एक ऊपर वाली क्लैंप पे। अब मैं यहाँ पर जब प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर Voltage हमें दिखाई देती है 800, यहाँ पर देखिए 60, 866, यानी कि 800 से ऊपर ऊपर Voltage है इसके अंदर। और इतनी ही Voltage से पर इतनी Voltage DC Voltage आ रही है, तो यहाँ पर हमें करंट ज़्यादा क्यों नहीं लगता। तो यहाँ पर देखिए जो इसके अंदर Voltage है वो हाई है, लेकिन इसका जो एम्पियर करंट होता है यहाँ पर Voltage का वो बहुत ही कम होता है, जिससे कि खाली मच्छर को यहाँ पर झटका लगता है।